अब तक आपने साइकल खड़ी कर मोटर साइकल रिक्सा या बस खड़ी कर शराब पीने गए ड्राइवर वाली बाते सुनी ही होगी परंतु आज जो आप सुनेगे तो अपनी हाथों की अंगुलियों को दात काट लेंगे बिहार में ट्रेन को पट्री पर खड़ी कर शराब पीने चला गया वो भी वहाँ जहां शराब एकदम बंद है ट्रेन चोड शराब पीने निकल गया ड्राइवर यात्रियों का हंगामा पास के बजार से इरिक्षा में बैठा कर लाई पुलिस उसे ट्रेन के सहायक चालत की इस लापरवाही के मामले में DRM ने जाच के आदेश दे दिये हैं कहा गया है कि जाच रिपोर्ट के आधार पर आरोपी के खिलाफ सक्त कारवाय होगी फिलहाल आरोपी को पुलिस ने गिरफतार कर ली है जानिये क्या है पूरा मामला समस्तिपूर का अपडेटिट 3 माई 2022 दोपहर के 3 बच के 41 मिनट भारतिय मानक समय समस्तिपूर में शराब पीने चला गया सहायक ड्राइव एक घंटे तक स्टेशन पर रुकी रही ट्रेन बिहार के समस्तिपूर रेल मंदल में एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है यहाँ समस्तिपूर के हसनपूर स्टेशन पर ट्रेन रोक कर सहायक चालक शराब पीने निकल गया जिसके चलते गाडी स्टेशन पर एक गंटी से अधिक समय तक रुकी रही गंटे भर ट्रेन रुके रहने की कारण यात्रियों ने स्टेशन पर हंगामा करना शुरू कर दिया बाद में जियार्पी पुलिस ने सहायक लोको पाइलेट को खोच कर गिरफतार कर लिया और दूसरे सहायक ड्राइवर को बुला कर ट्रेन को रवाना किया गया दरसल समस्तिपूर से सहरसा के बीच चलने वाली पैसेंजर ट्रेन 05278 जब हसनपूर स्टेशन पहुँची तब राजधानी एक्सप्रेस से क्रॉसिंग होने की वज़े कुछ देर ट्रेन को रोका गया इस बीच ट्रेन का सहायक लोको पाइलिट एल्पी कर्मीर यादव ट्रेन के इंजन से गायब हो गया राजधानी एक्सप्रेस के गुजर जाने के बाद जब पैसेंजर ट्रेन को सिगनल दिया गया तो ट्रेन काफी देर तक नहीं चली इस पर सहायक स्टेशन मास्टर ने वोकी टॉकी के जरिय ट्रेन नहीं चूटने का कारण पूछा तो एल्पी के गायब होने की बात सामने आए नशे में धुत मिला इसके बाद सहायक लोको पाइलिट की खोजबीन शुरू हुई लेकिन काफी देर तक वह नहीं मिला बाद में वह बजार की और नशे की हालत में जियार्पी पुलिस को मिला वह शराब के नशे में इतना धुत्था की ठीक से खड़ा भी नहीं हो पा रहा था जी आर्पी पुलिस ने जब उसकी तलाशी ही तो उसके पास से आधी खाली बोतल शराब का बरामद हुई पुलिस ने उसे ततकाल गिरफतार कर ली इधर एक गहंटे साथ मिनट तक ट्रेन के रुके रहने पर गर्मी जेल रहे यात्रियों ने भी हंगामा करना शुरू कर दिया बाद में उसी गाड़ी में सफर कर रहे सहरसा के सहायक लोको पाइलट को स्टेशन मास्टर ने मेमो देकर ट्रेन को 6 बच के 47 मिनट मिनट पर रवाना किया इस घटना के बाद समस्तीपूर रेल मंदल के DRM आलोक अगरवाल ने जाच के आदेश दे दिये हैं जाच रिपोर्ट आने के आधार पर उक्त सहायक लोको पाइलट पर सक्त कारवाई के भी निर्देश दिये हैं बयूरो रिपोर्ट दिन्यूस के वल सच समस्तीपूर अब सराब के नसे में हैं आज गारी लेक ट्रेन लेके आ रहे थे नहीं नहीं क्या नाम हुआ का घर कहा हुआ घर कहा हुआ अपका घर नहीं लोको पाइलट हैं नहीं